और इस पे यह एक रॉड पड़ी हुई है ऐसे यह रॉड पड़ी हुई है ग्राउंड पे इस पे भी एक रॉड पड़ी हुई है किसी फ्लेक्सिबल मिटीरियल की रॉड यह है तो हम क्या करते है इस रॉड पे अगर मैं एक लाइन ऐसे ड्रॉड कर देता हूँ A B आइडेंटिकल लाइन में इस पे भी ड्रॉड करता हूँ A B एक लाइन मैं यहाँ पे ड्रॉड कर देता हूँ C D यहाँ पे भी एक लाइन ऐसे ड्रॉड कर देता हूँ मैं C D यहोगी अब आप यह देखिए अगर इस एंड को फिक्स करके इस एंड यह वाला एंड फिक्स कर दिया हूँ इसका भी यह वाला एंड फिक्स कर दिया और इस वाले एंड को पकड़के उपर उठाते हैं तो यह जो रिजड बाडी है यह रिजड बाडी किस तरीके से उठेगी यह ऐसे उठ जाएगी लेकिन यह वाली जो बाडी है जो कि नौन रिजड बाडी है समझ लिए किसी या तो यह कोई चेन है या यह किसी बहुत ही सौफ्ट रबर का मेटीरियल है जो कि रिजड नहीं है या यह कोई क्लोथ है ठीक तो इस वाले एंड को अगर फिक्स करके इसको उठाएंगे तो यह वाला एंड कैसे उठेगा यह वाला एंड तो ऐसे उठेगा यह अगर यह नौन रिजड बाडी हुई तो यह वाला एंड ऐसे उठेगा यो आप देखिए क्योंकि ये तो non-resid body है इस वाले end को fix करके आप इसको उठाने की कोशिश करोगे तो ये तो ऐसे उठेगा तो आप देखिए AB line जो है AB line थोड़ इसी तिरशी हो जाएगी ऐसे पर CD line तो ऐसे हो जाएगी इस इस लाइन CD ये non-resid body है और ये rigid body है इसमें इसमें देखेंगे तो नई line AB ये वाली होगी और CD ये वाली होगी तो अगर देखा जाए तो इसमें बहुत सारी चीजें है relative orientation का मतलब क्या हुआ relative orientation का मतलब ये हुआ कि दो पोइंट के बीच की distance यानि के distance between two points should not change should not change or orientation or angle between two lines on the body should not change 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 नहीं होनी चाहिए आप देखो इसमें अगर रिजीड की बात करें इसमें तो distance between A & B अगर इस body की बात की जाए यहां पे इस body की बात की जाए तो distance between A & D no change देखें A point के और D point के बीच की distance जितनी है यहां पे distance उतनी है उसमें कोई change नहीं आ रहा है तो relative orientation यानि कि एक दूसर के relative distance change ही नहीं देखो जितनी distance यहां पे है उतनी distance यहां पे भी है तो यह change नहीं होई इसमें क्या है इसमें A & D के बीच की distance जितनी है यहां पे A & D के बीच की distance इतनी है और बात में यही वाली distance यह हो गई मालनों यह वाला point A है और यह वाला point D है यह वाला point A बन गया और यह वाला point D बन गया तो this distance is smaller and this distance is larger तो यहां पे अगर देखा जाए तो distance between A & D changed change हो गई है relative orientation बन गई है rigid body में ऐसा कभी नहीं होता अब आप एक चीज़ और observe करो दूसरा point दूसरा point क्या है angle between A, B and C, D no change देखो A, B line यह है और C, D line यह है दोनों के बीच का angle अभी भी 0 degree है दोनों parallel है both parallel, both parallel, before and after, before and after orientation ही change नहीं हुई, क्या है no change, इसमें भी क्या है no change और इसमें क्या हो रहा है, इसमें change हो गया है, इसमें change हो गया है और इसमें angle भी change हो गया, और इसमें क्या हो गया, पहला तो यह दूसरा यह की angle between A, B and C, D changed तो आप कह सकते हो, इस rigid body को इस position में A, B और B, C, D इनके बीच का angle 0 degree है क्योंकि दोनों line है अलग-अलग है और parallel है और यहाँ पे इस case में क्या हो रहा है, एक line तो ऐसे हो गई यहाँ पे, एक line तो यहाँ पे ऐसे हो गई है A, B और C, D देको ऐसे हो गई है, C, D हो गई है ऐसे तो यह तो change हो गया ना angle दोनों के बीच का तो इस तरीके से एक part तो कम घुमा है और दूसरा part जादा घुम गया है यह non-resid body में होता है ऐसे, flexible body यह non-resid body तो यह body कैसी है, non-resid body, this is non-resid body जिसमें ऐसे हो गया, और यह क्या है, rigid body तो यह दोनों के बीच का difference है किस तरीके से हम difference को show कर सकते हैं अगर एक point पे बैठके दूसरे point को देखेंगे और तीसरे point को देखेंगे, तो first point जिधर दिख रहा है पहली बार में और दूसरा point जिधर दिख रहा है, दूसरी बार में वो कुछ angle होगा, लेकिन जब यह चीज मुड जाएगी कोई operation हो जाएगा, इधर से उधर shift हो जाएगा तो एक point पे बैठके जब दूसरे को देखेंगे तो अब दोनों के बीच का angle change हो चुका होगा इस वाले case में, पर इसमें ऐसा नहीं होगा अगर इसमें A पे बैठके B को देखेंगे और फिर C को देखेंगे, तो जितना angle हमें rotate करना पड़ता है B से C को देखने में इसको अगर आप rod को तिर्शा कर दोगे तो अगर B को देखोंगे और फिर C को अभी भी उतना ही angle rotate करना पड़ेगा B को देखने के बाद C को देखने में और D को देखने में इसका मतलब यह हुआ कि relative orientation change नहीं होनी चाहिए in case of rigid body और अगर relative orientation change हो रही है तो समझ लो body rigid नहीं है non rigid body है अब जो rotation के funde है वो rigid body पर ही लग सकते है पता चला भी हम कुछ omega ले रहे है ठीक है न कोई parameter change नहीं हुआ बीच रास्ते में rod मुड़ गई तो एक part का omega कुछ हो गया दूसरे का ज़ादा हो गया तो body के parts ही अलग-अलग omega को follow करने लगेंगे rules ही नहीं लग पाएंगे हमारी calculation ही नहीं हो पाएगी तो rigid body ऐसी चीज है जिसका rotation हम पढ़ सकते है पर non rigid body का rotation हम study नहीं कर सकते है क्योंकि different part की omega different होगा different part का rotation different होगा तो इसलिए बहुत सारे omega का बहुत सारे type के rotations का combination हो जाता है ये non rigid body इसलिए इसको पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है इसको note करिए अच्छे से फिरूर आके बढ़ते हम इस topic से हमने सीखा है कि अगर rigid body है तो उसकी orientation body की नहीं body पे जो line ये draw होती है ये points बनते हैं उनकी orientation एक दूसरे के relative change नहीं होती और इसमें एक दूसरे के relative change हो जाती है एक line पहले मानलो horizontal से theta angle बना रही है और दूसरी line भी horizontal से theta बना रही है तो कुछ time बाद क्या होगा अगर non rigid body है तो वो line जो पहले theta और theta बना रही थी अब एक तो alpha बनाएगी और दूसरी कुछ और angle बनाएगी बीटा, alpha नहीं होगा अगर अब theta बन रहा है दूसरी का भी theta बन रहा है थोड़ी ज़र बाद इसका alpha बनने लगे और उसका भी alpha बनने लगे तो rigid body हो जाएगी लेकिन कुछ time के बाद एक का alpha बन जाता है एक का बीटा बन जाता है जबकि starting में दोनों के angle horizontal से same थे theta and theta तीक, आब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं अब type of motion देखते हैं rotation में कितने type की motion exists करती है motion देखते हैं क्या होती है types of motion types of motion देखो जो motion के type है सबसे पहली तो क्या है linear motion linear motion linear motion मतलब straight line में motion straight line motion भी बोल सकते हैं इसको आप दूसरी होती है rotational motion rotational motion जैसे यह वाली linear motion है इसको आप straight line motion भी बोल सकते हैं अब थर्ड टाइप की जो motion होती है जो हमको पढ़नी होती है जो थर्ड टाइप की motion है जो थर्ड टाइप की motion है दाट इस linear प्लस लीनियर प्लस रोटेशनल motion लीनियर और रोटेशनल मोशन का combination जिसको आप रोलिंग भी बोलते हो इसका एक special case रोलिंग भी है रोलिंग करना यानि के linear velocity भी है और linear velocity होते होते साथ साथ में rotational velocity भी है यानि के body shift भी हो रही है और घूम भी रही है body shift भी हो रही है और घूम भी रही है उसको बोलते है linear प्लस रोटेशनल combined motion और दूसरा नाम है combined combined motion combined मतलब पहली और दूसरी का combination तो हमें इस chapter में यह तो हम पर चुके में straight line motion kinematics में इस chapter में हमें यह वाली और यह वाली पढ़ने है इस rotational motion को भी बहुत हद तक एक अच्छे level तक हम circular motion में पढ़ चुके हैं पर इस chapter में हमें यह वाली छीज पढ़ने है जीक अब आप यह देखिए कहीं कहीं पर कहीं पर ऐसे लगता है जैसे rotation हो रहा है पर rotation होता नहीं है कैसे कब पहचानना है कि rotation है या नहीं है क्योंकि दो चीजे होती है एक तो circular motion circular motion और एक होता है rotation तो कुछ motion ऐसी होती है जो गोल-गोल घूमती है circular motion तो होनी है तो circular motion तो ये होगी और rotation भी circular motion होगा rotation भी एक type की circular motion होगी पर वो circular motion rotation ही है उसके लिए हमको पहचानना चाहिए ठीक, तो action में होता क्या है circular motion तो सारी है तो अगर देखा जाए तो this is circular motion यह जो बड़ा वाला है यह तो circular motion है and this is rotational motion this is rotational motion तो कुछ motion ऐसी है जो rotation motion तो circular होगी होगी पर जरूरी नहीं है circular motion rotation हो vane diagram के help से हम बता सकते हैं यह circular motion है पूरी की पूरी इसी में से कुछ type की motion especially rotational motion होती है तो कोई motion rotation है के नहीं है उसके लिए मुझे पहचानना पड़ता है या फिर यह किसी और type की circular motion है बस for example मान लिजे आपके पास यहाँ पे एक rigid support है ऐसे इसमें से एक इस तरीके की rod निकली हुई है यहाँ से यू राड निकली हुई है यू और यहाँ पे एक billboard है आपके पास इस तरीके का एक billboard है आपके पास यह इस billboard पे इस तरीके से ये, ये ये रेंडमेंड मना हुआ रहा है, ऐसे, this is flexible, दूसरा बिलबोर्ड भी बिलकुल ऐसा ही है,